Hello everyone, welcome to study time with new informative video. UPSSSC के विद्यार्थियों के लिए दो महत्वपूर्ण खबर निकलकर सामने आई हैं। पहली ये कि पीईटी 2022 का जो नोटिफिकेशन है वो आपको बहुत जल्द, यानी कि जब UPSSSC अपना कैलेंडर जारी करेगा उसके तुरंत बाद ही आपको पीईटी 2022 का जो नोटिफिकेशन है वो देखने को मिल जाएगा। और अगली बात है lekhpal मुख्य परीक्षा के कट ऑफ की, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 2021 में जो पीईटी हुआ था उसके अंतर्गत lekhpal की जो मुख्य परीक्षा है वो कराई जाएगी और उसमें जिसने भी पीईटी 2021 का फॉर्म फिल किया था, एग्ज़ाम दिया था, तो उसी हिसाब से उसमें 15 गुना जो विद्यार्थी हैं वो बुलाए जाएंगे lekhpal के लिए। अब कौन से वो 15 गुना होंगे, यानी कि कितनी इसकी जो कट ऑफ है, कितने नंबर तक के विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा। तो सबसे पहले अगर बात करें पीईटी 2022 notification की, तो आपको भी पता है कि 2021 का जो नोटिफिकेशन आया था, यानी कि पीईटी की परीक्षा हुई थी, उसके अंतर्गत जो भर्तियां थीं lekhpal की हो या अन्य जो भर्तियां हों वो हों, और फिर चाहे vdo 2018 वाला एग्ज़ाम होना हो वो, तो ये भर्तियां जो हैं वो इनके एग्ज़ाम चलते रहेंगे। इसी बीच आपका जो पीईटी 2022 का नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया जाएगा और आपसे आवेदन लिए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि पहले lekhpal, vdo एवं अन्य जो परीक्षाएं हैं वो हो जाएंगी तब कहीं जाकर पीईटी आएगा, क्योंकि लगातार विद्यार्थी ऐसा बोल रहे थे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये परीक्षाएं अपनी समय से चलती रहेंगी, जो भी परीक्षा होनी है lekhpal की हो, vdo की हो या अन्य परीक्षाएं हो। इसी बीच आपका जो पीईटी 2022 के लिए नोटिफिकेशन है उसके आवेदन ले लिए जाएंगे और फिर 2022 के अंतर्गत जो भर्तियां आनी हैं वो आगे आपको कैलेंडर में देखने को मिलेंगी। तो बात करें अगर पीईटी 2022 notification की, तो ये आपका मई के फर्स्ट वीक में आ सकता है। जो बात पता चली है कि पीईटी 2022 का जो नोटिफिकेशन है वो मई के फर्स्ट वीक में आ जाएगा और पूरा मई आपसे जो आवेदन है वही लगभग 25 दिन के समथिंग आपसे आवेदन लिए जाएंगे। तो जो लोग भी पिछले बार आवेदन नहीं कर पाए थे तो ऐसी गलती मत करिएगा। जैसे ही कोई भी नोटिफिकेशन आया करे, आपको फॉर्म फिल करना हुआ करे तो 2-3 दिन 4 दिन के अंतर्गत ही वो जो फॉर्म है वो फिल कर दिया करिए। अब बात करते हैं lekhpal के मुख्य परीक्षा की। तो जो बात पता चली है कि इसकी जो कट ऑफ है, पहले बताया जा रहा था कि शायद 80 नंबर तक जाएगी, 70 नंबर तक जाएगी, लोग अलग-अलग बता रहे थे, लेकिन अभी जो बात पता चली है वो ये है कि 60 नंबर तक जिन भी विद्यार्थियों के हैं, हो सकता है कि उन्हें बुला लिया जाए। आपको पता है कि 15 गुना विद्यार्थी बुलाने हैं, लेकिन उसमें शुरुआत के जो कुछ ऐसे विद्यार्थी होंगे जो टॉपर होंगे, यानी कि जिसके 99 परसेंटाइल है, 98 परसेंटाइल है, तो हो सकता है कि वो फॉर्म ना फिल किए हों, वो सिर्फ जो लोअर पीसीएस की वैकेंसी है उनके लिए फिल किए हों, या फिर यूपी का एग्ज़ाम था तो बहुत सारे विद्यार्थी जो पीसीएस वगैरह की तैयारी करते हैं वो भी फिल कर दिए हों कि लोअर पीसीएस के एग्ज़ाम के लिए। तो इस वजह से जो अभी आयोग में बातचीत चल रही है वो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो विद्यार्थी हैं पंद्रह गुना तो लेने ही हैं, लेकिन आवेदन जो है आपसे मुख्य परीक्षा के लिए दोबारा से करवाया जा सकता है। यानी कि पहले आपको एक कट ऑफ बता दी जाएगी कि साठ नंबर तक के जो विद्यार्थी हैं वो इसमें लिए गए हैं और उनसे मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करवाया जाएगा और फिर वो लोग देखेंगे और अगर उसमें लगभग पंद्रह गुना विद्यार्थी हो जाते हैं तो फिर कट ऑफ और भी कम कर सकते हैं। अगर कट ऑफ पंद्रह गुना नहीं हुए तो कट ऑफ थोड़ा और भी कम कर सकते हैं, वरना जब उनके पंद्रह गुना विद्यार्थी हो जाएंगे मुख्य परीक्षा के लिए उतनी ही कट ऑफ तय की जाएगी। तो जो भी विद्यार्थी जिनके थोड़े नंबर कम थे, पचपन थे, साठ थे, तो वो लोग ये ना सोचें कि मेरा तो होना ही नहीं है, पैंसठ वालों का होना है, सत्तर वालों का होना है। आप लोग तैयारी में लगे रहिए, जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग पढ़ते रहिए। अगर कट ऑफ में आ जाते हैं तो अच्छी बात है, वरना ऐसा तो है नहीं कि पढ़ लेंगे तो नुकसान कर जाएगा। आगे के जो आपके एग्ज़ाम होंगे या वीडियो दो हज़ार अट्ठारह वाला आपका एग्ज़ाम होगा, उन सब में काम आएगा। तो जो खबर पता चली थी वो आपको यहाँ पर अपडेट दे दी गई है। तो चलिए थैंक यू, मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.